Hello friends, मैं हूं doctor PRIYANK Sen, skin specialist and vitiligo surgeon, Aditya skin clinic and laser centre, Vadodara, Gujarat.
दोस्तों, स्किन हमारे शरीर का वो बहुमूल्य अंग है जो हमारे भीतरी स्वास्थ्य को रिफ्लेक्ट करती है, यानी जो हम खाते हैं उसका सीधा व स्पष्ट प्रभाव हमारी स्किन पर पड़ता है। हमारा स्वास्थ्य अच्छा हो तो हमारी स्किन ग्लो करती है। खास तौर से चेहरे की रंगत व चमक हमारे स्वास्थ्य का हाल बता ही देती है। सब चाहते हैं कि उनकी त्वचा यानी कि स्किन खिली खिली रहे।
आज हम चर्चा करने वाले हैं एक्जिमा यानी कि डर्मेटाइटिस के बारे में। वीडियो में देखिए एक्जिमा यानी कि Skin allergy कैसे दिखती है। इसमें लाल लाल पैचेस पूरे बदन पे हो जाते हैं और जहाँ जहाँ ये पैचेस होते हैं वहाँ पे बहुत खुजली आती है। जैसे कि दूसरे पिक्चर में भी दिख रहा है, स्किन में लाल लाल धब्बे हो गए हैं, वहाँ पे स्किन में सूजन आ गई है और खुजली के कारण वहाँ पे घाव भी हो गए हैं। टाइप्स ऑफ एक्जिमा यानी कि एक्जिमा के कौन-कौन से प्रकार हैं। एक्जिमा के मुख्यतः दो प्रकार हैं, एक है एक्यूट एक्जिमा, दूसरा है क्रॉनिक एक्जिमा। एक्यूट एक्जिमा को वेट एक्जिमा भी बोलते हैं और क्रॉनिक एक्जिमा को ड्राई एक्जिमा भी बोलते हैं। जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है, ये एक वेट एक्जिमा या एक्यूट एक्जिमा है और ये दूसरा पिक्चर है वो क्रॉनिक एक्जिमा या ड्राई एक्जिमा है। ड्राई एक्जिमा में नॉर्मली चमड़ी की परत मोटी हो जाती है, it's kind of elephant skin, और वहाँ पे परत जम जाती है, काली स्किन हो जाती है और बहुत खुजली आती है। अब देखते हैं एक्जिमा क्या है। What is eczema? Eczema, also known as dermatitis, is a group of disease that result in inflammation of the skin. इसका मतलब है कि एक्जिमा एक डिजीज़ का ग्रुप है और जिसमें चमड़ी में सूजन आती है, खुजली आती है, चमड़ी में लाल या काले धब्बे हो जाते हैं, जैसे कि हमने आगे पिक्चर में देखा। और इसमें जो भी स्किन इन्वॉल्वमेंट रहता है वो एक छोटा सा हिस्सा चमड़ी का हो सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा शरीर के पूरे एरिया में यानी फुल बॉडी इन्वॉल्वमेंट भी इसमें पाया गया है।
और जो ग्रुप ऑफ डिजीज़ इसमें इन्वॉल्वमेंट रहता है उसमें फर्स्ट है एटॉपिक डर्मेटाइटिस, सेकंड है allergic कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस, थर्ड है इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस, फोर्थ है स्टेसिस डर्मेटाइटिस, उसके बाद में आएगा photo dermatitis, then airborne contact dermatitis और उसके अलावा और भी काफ़ी सारे जो टाइप इसमें गिने गए हैं। आज हम मुख्यत्वे चर्चा करने वाले हैं एलर्जिक कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस की। एक्जिमा के जिस टाइप की चर्चा आज हम करने वाले हैं उसमें है कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस भी दो तरह के रहते हैं, एक है इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस, दूसरा है एलर्जिक कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। जैसे कि पिक्चर में हमको इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस दिख रहा है और जो कारण है इसका वो है इंसेक्ट बाइट। इंसेक्ट बाइट के कारण वहाँ पे एक एसिड नामक तत्व इंसेक्ट छोड़ता है और उसके कारण वहाँ पे इरिटेशन होता है। और जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है वहाँ पे लाल लाल स्किन हो गई है और वहाँ पे बहुत खुजली होती है। Irritant contact dermatitis is usually confined to the area where the trigger actually touches the skin. इसका मतलब होता है कि इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस उस एरिया में पाया जाता है जहाँ पे इरिटेंट करने वाली चीज़ लगातार उसके कांटेक्ट में हो। जैसे कि हमने आगे पिक्चर में देखा इंसेक्ट बाइट के कारण होने वाला इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। दूसरा इसका कारण रहता है साबुन या शैम्पू। साबुन के कारण बार-बार जो लोग हाथ धोते हैं उसमें हाथ के ऊपर एक्जिमा हो जाते हैं, जिसको इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस में वर्गीकरण किया गया है। तीसरा है हेयर डाई। हेयर डाई के कारण भी लोगों को जब भी कलर लगाते हैं तो वहाँ पे एलर्जी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और वो भी डाई के अंदर होने रहने वाले केमिकल की वजह से इरिटेशन पाया गया है। चौथा सबसे कॉमन चीज़ जो पाया गया है इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस के लिए वो है आर्टिफिशियल ज्वेलरी। और आर्टिफिशियल ज्वेलरी में निकल नामक मेटल रहता है, वो स्किन को इरिटेट करता है और उसके कारण वहाँ पे एलर्जी पाई गई है। इरिटेंट कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस करने वाली और चीज़ें जो पाई गई है उसमें एक है हेयर डाई। हेयर डाई के अंदर पीपीडी नामक केमिकल तत्व पाया गया है जिसको बोलते हैं पैराफेनिलिन डाइअमाइन, जिसके कारण स्किन में इरिटेशन होता है और हेयर डाई लगाने वालों को एलर्जी होता है। और दूसरा है सैनिटाइज़र। अभी हम लोग जो वाइडली यूज़ कर रहे हैं बिकॉज ऑफ कोरोना पीरियड, इसमें लोगों में हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करने से एलर्जी पाई गई है, जो पिक्चर में आपको दिख रही है। अब हम देखते हैं बिफोर एंड आफ्टर पिक्चर्स।
65 year old male, allergic contact dermatitis और सात दिन के बाद में ऑलमोस्ट क्लियर। मेकअप के कारण होने वाला ALLERGIC CONTACT DERMATITIS ट्रीटमेंट के बाद ऑलमोस्ट क्लियर। पिक्चर में हमको एयरबोर्न कॉन्टैक्ट DERMATITIS का मरीज दिख रहा है। एयरबोर्न कॉन्टैक्ट DERMATITIS का मतलब होता है हवा में यानी कि उड़ के जो चीज़ें अपने को छू सकती है वो चीज़ें एलर्जी कर सकती है। सबसे कॉमन चीज़ें हैं उसमें है पोलेंस, दूसरा है सीमेंट, फ्रेगरेंस एंड कलर्स। तो जब भी ये चीज़ें उड़ के अपने को छूती है तो अपना खुला एरिया जो रहता है, face, expose area of hands and expose area of legs, उसमें ऐसे लाल लाल चट्टे पाए जाते हैं। और सेवन टू टेन डेज़ के बाद में ऑलमोस्ट क्लियर, बहुत अच्छा रिजल्ट इसमें पाया जाता है। दूसरा मरीज same airborne contact dermatitis. Airborne contact dermatitis को डायग्नोस करने के लिए नॉर्मली मरीज़ की जब भी आंखें बंद करते हैं तो आंखों की पलकों के ऊपर भी स्किन के चेंजेस दिखने को मिलते हैं। और ट्रीटमेंट के बाद में सेम मरीज़ ऑलमोस्ट क्लियर, रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं। ALLERGIC CONTACT DERMATITIS कारण है हेयर पैच। हेयर पैच जहाँ पे लगाते हैं वो गम के कारण वहाँ पे स्किन ख़राब होती है और वहाँ के बाल भी चले जाते हैं। ट्रीटमेंट के बाद बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, जैसे कि अपनों को पिक्चर में दिख रहा है। सनलाइट के कारण होने वाली ALLERGIC CONTACT DERMATITIS, जो लोग टू व्हीलर चलाते हैं उसमें हाथों के ऊपर जो पंजे रहते हैं वहाँ की स्किन जल जाती है और पिक्चर में जैसे कि दिख रहा है ट्रीटमेंट से पहले और ये है ट्रीटमेंट के बाद, काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट आता है। इसको प्रिवेंट करना रहता है और जब भी आप टू व्हीलर चलाएं तो ग्लव्स पहन के बाहर निकलें। ALLERGIC DERMATITIS हाथ में आफ्टर ट्रीटमेंट बहुत अच्छा रिजल्ट। ALLERGIC DERMATITIS पाँव में ट्रीटमेंट के बाद बहुत अच्छा मरीज़ का स्किन हो जाता है। ये है क्रॉनिक एक्जिमा, ट्रीटमेंट लंबी चलती है, ट्रीटमेंट के बाद करीब करीब स्किन नॉर्मल। घुटनों के ऊपर स्किन में बदलाव दिख रहे हैं और ट्रीटमेंट के बाद बहुत अच्छा हो जाता है। साबुन के कारण हाथ में जिन लोगों को एलर्जी होती है ट्रीटमेंट के बाद ऑलमोस्ट क्लियर। अगेन पाँव में एलर्जी के कारण ख़राब स्किन और ट्रीटमेंट के बाद ऑलमोस्ट नॉर्मल।
Prevention of eczema, eczema का रोकथाम कैसे करें? एक्जिमा को प्रिवेंट करने के लिए जब भी आपका ALLERGIC DERMATITIS ठीक हो जाता है या आपका एक्जिमा ट्रीटमेंट के बाद में सही हो जाता है तो वो एक्जिमा बार-बार नहीं आए, उसके लिए कुछ एक चीज़ें हैं जिसको अगर आप ध्यान से फॉलो करोगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो बार-बार आपको नहीं होगा। उसमें पहली चीज़ है स्किन को ड्राई ना रखें, रेगुलर मॉइस्चराइज़र लोशन लगातार दिन में दो बार चालू रखें। ट्रीटमेंट के बाद में भी नॉर्मल स्किन भी हो जाता है तो भी इसमें लगातार मॉइस्चराइज़र चाहिए। दूसरा है साबुन का उपयोग कम से कम करें या मॉइस्चर वाले साबुन या बॉडी वॉश का यूज़ करें। तीसरे नंबर पे है नहाने के बाद में स्किन को बहुत हार्ड साफ नहीं करना है, सॉफ्ट ड्राई करना है या पैड ड्राई करना है। उसमें पानी की थोड़ी सी नमी जब भी रहती है उसी टाइम पे मॉइस्चराइज़र लोशन लगा लीजिए। चार नंबर में है कॉटन के खुले खुले कपड़े पहने। पाँच नंबर में है आप योगा, मेडिटेशन, एक्सरसाइज वगैरह लगातार चालू रखें। और लास्ट में आएगा बीड़ी, तम्बाकू, दारू का सेवन ना करें।
हेलो, मैं जसोदा, मेरे को एलर्जी हो गई थी, पर DOCTOR PRIYANK SEN ने मेरे को बहुत अच्छा कर दिया। उनका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत उनको मैं दवा देती हूँ मेरे मन से, कलेजे से। तो भगवान उनका अच्छा सब कुछ अच्छा करे। और बहुत बहुत हालत ज़्यादा ख़राब थी, बहुत अच्छी हो गई मैं तीन महीने में एकदम अच्छी हो गई। आप पहले, पहले की फ़ोटो अगर देखोगे तो आपको लगेगा कि ये वही है क्या।
हमारे contact details: clinic one, Monalisa business complex, Manjalpur, Vadodara. Clinic two, Dex plaza, near Jhavernagar bus stop, WAGHODIYA road, Vadodara. आप हमें ऑनलाइन भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ये है हमारा Aditya skin clinic and laser centre, Monalisa business complex, Manjalpur, Vadodara. ये है standard disclaimer of Aditya skin clinic and laser centre, Vadodara. Thank you very much.